क्लासरूम स्टूडेंट से खचाखच भरा है। कुर्सी पर बैठे हुए स्टूडेंट और मेज पर रखी हुई किताब कॉपी। प्रोफेसर साहब अंदर आते हैं और सब बच्चों से कहते हैं कि आज मैं तुम्हारा एक अलग प्रकार का टेस्ट लेना चाहता हूं, क्या तुम तैयार हो? सब बच्चों ने किताबें खोलना शुरू की कि पता नहीं कौन सा प्रश्न पूछ ले। तो टीचर ने कहा कि इस किताब से मेरे सवाल का कोई लेना देना नहीं है, इसे बंद कर दो। उन्होंने सब बच्चों को एक पेपर दिया और कहा कि इसमें तुम्हें जो दिख रहा है उसके बारे में तुम्हें कुछ लिखना है। तो सब बच्चों ने देखा कि कुछ लिखा होता ही नहीं, और बड़े गौर से देखा तो एक छोटा सा काला डॉट एक पेपर के बिल्कुल बीच में था। अब जिसको जैसा समझ में आया उसने वैसा लिख दिया। सारे आंसर शीट टीचर के पास पहुंच गए। टीचर ने खोल के देखा, एक भी बच्चा पास नहीं हुआ। टीचर ने कहा कि तुम्हें सिर्फ एक डॉट दिखाई दिया और हर इंसान उस डॉट के बारे में ही लिखा है, जबकि वो सिर्फ पेपर का एक प्रतिशत हिस्सा था और निन्यानवे प्रतिशत पूरा खाली था। उस खाली पर तुमने कुछ ध्यान नहीं दिया, एक काले डॉट पर सिर्फ ध्यान दिया। जैसे हमारी समस्याएं भी बड़ी छोटी होती है, लेकिन कोई इंसान अपने लुक को लेकर परेशान है, कोई अपने हाइट को लेकर परेशान है, किसी के लाइक अच्छे नहीं आ रहे, कम आ रहे हैं, उसको लेकर परेशान है। हर आदमी के पास अपनी अपनी परेशानी है। परेशानियों पर गौर करोगे हमेशा परेशानी ही आपको दिखती रहेगी। आप समाधान पर गौर करना शुरू कर दीजिए, आपदा में आपको अवसर नजर आना शुरू हो जाएगा। तो आपको भी आज और इसी वक्त समस्याओं को छोड़कर समाधान पर बात करनी चाहिए, वरना वो एक ब्लैक डॉग की ब्लैक डॉट ही आपको हमेशा जिंदगी में दिखाई देता रहेगा, वो खाली पेपर कभी दिखाई नहीं देगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं सुरेश श्रीमाली और आप देख रहे हैं 11 नवंबर शुक्रवार आज का राशिफल। प्रिय साथियों, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो आज मैं चेन्नई में हूं 11 तारीख को, 12 और 13 तारीख को हैदराबाद और बेंगलुरु हूं, 19 और 20 नवंबर को जयपुर हूं, 24 नवंबर दिल्ली, 25 नवंबर कोलकाता, 26 नवंबर जमशेदपुर और 27 नवंबर को पटना में हूं। आप चाहें तो यहाँ पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आज सबसे पहले गुरु मंत्र में बात करेंगे तरक्की और मान सम्मान प्राप्त करने और प्राप्त को बनाए रखने के लिए विशेष उपाय। छह राशि के बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करेंगे, आखिर क्यों लगाई जाती है मेन गेट पर घोड़े की नाल। कार्यक्रम के अंत में होगा आज का एस्ट्रो ज्ञान और उस पर बात करेंगे हम धेनु योग के बारे में, लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। तरक्की और मान सम्मान किसे नहीं चाहिए और प्राप्त है तो और चाहिए। मान सम्मान के लिए आज महा उपाय करना जरूरी है। घर के मंदिर में देवताओं के समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित कर श्री सूक्त का पाठ करें। अब गुलाब के पुष्प की माला चढ़ाएं। एक लाल रुमाल में अक्षत, सिंदूर, दो कपूर, दो लौंग और एक कोई भी सिक्का रखकर मंदिर में अर्पित करते हैं और मन ही मन जीवन में तरक्की करने या प्राप्त करने के लिए मान सम्मान के लिए प्रार्थना करें। लाल वस्त्र को किसी मंदिर में रखाएं और गाय को हरा चारा उसके बाद जरूर खिलाएं। आपका खुद का आत्मिक सम्मान बढ़ना शुरू हो जाएगा।
प्रिय साथियों, चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज रात को आठ बजकर सत्रह मिनट तक तृतीया और बाद में चतुर्थी तिथि रहेगी और आज पूरे दिन मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि योग, सुनफा योग, बुधादित्य और लक्ष्मी नारायण योग तो एज यूजुअल बन रहा है, लेकिन आज एक नया शिव योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, मेष, कर, तुला और मकर है तो शश योग और मालव योग का लाभ मिलेगा। आज चंद्रमा अपनी राशि बदल लेंगे, शाम को छह बजकर सोलह मिनट के बाद मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए अगर शुभ समय की तलाश में है तो वो आपको दो बार मिलेंगे। पहला सुबह सवा आठ से सवा दस बजे तक लाभ और अमृत का चौगड़िया है और दोपहर को सवा एक से सवा दो बजे तक शुभ का चौगड़िया है। कोशिश करिएगा कि सुबह साढ़े दस से दोपहर बारह बजे तक राहुकाल के समय शुभ और मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। फाइनेंशियल पोजीशन बेहतर करने के लिए आज लाभ ही लाभ को प्राप्त करने के लिए कुछ अलग सोचना करना चाहिए। बुध आदित्य, शिव और लक्ष्मी नारायण योग के बनने से मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े हुए लोगों को अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है और बिजनेस में आज आपका काम भी आगे बढ़ेगा। बिजनेस बढ़ाने के प्रयास में आपको आज किसी की मदद लेनी पड़ेगी। वर्क प्लेस पर आपको नई नई चीजें सीखने को मिलेगी। सीनियर्स का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा, जिससे आपके आधे अधूरे काम पूर्ण होंगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर को लेकर मन में अगर कोई गलतफहमी है, शक है, तो उसे दूर करना चाहिए बातचीत के द्वारा। यह समय शांति के साथ काम करने और हर परिस्थिति का अच्छे से सामना करने का है। संपत्ति से संबंधित अगर कोई डॉक्यूमेंट है, कोई इंपॉर्टेंट चीजें, वैल्यूएबल चीजें, उसे संभाल कर रखिए, वरना चोरी का खतरा है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपनी अच्छी फिटनेस से दूसरों को अट्रैक्ट करेंगे। सर में दर्द परेशान कर सकता है, ख्याल रखिएगा। वृषभ राशि, आत्मसम्मान और आत्मविश्वास बढ़ेगा। आज आप अगर कोई भी प्रकार का मैन्युफैक्चरिंग काम कर रहे हैं तो मशीन, टेक्नोलॉजी, किसी विशेष लेबर की तकलीफ आ सकती है। विरोधियों की चाल कामयाब हो सकती है, भय आपका बढ़ सकता है, ध्यान रखिए। और भय और डर छोड़कर आत्मविश्वास के साथ काम करोगे तो आपको कोई डरा नहीं पाएगा। आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए वही काम इंसान को करना चाहिए जिसमें उसे सबसे ज्यादा डर लगता है। वर्क प्लेस पर आपके मन में सकारात्मक विचार आएँगे और आप और अधिक मेहनत कर पाएँगे। वर्क प्लेस पर दिए गए काम में आप अगर पूरी ईमानदारी दिखाते हैं तो आज आपकी पीठ पीछे भी तारीफ होगी। परिवार के साथ भोजन और उन विचारों को जरूर शेयर करें जो आपके दिल और दिमाग में हैं। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए आज कहीं अप्लाई करना, अपनी स्ट्रीम को बदलना, सोशल मीडिया पर बहुत सारी जानकारी आपको आपके काम की मिल सकती है। आप अपनी मानसिक शक्ति को बढ़ाने के लिए आज योग, प्राणायाम, ध्यान, चिंतन का सहारा जरूर लीजिए। मिथुन मिथुन राशि की बात करते हैं। कानूनी दावपेच थोड़े आपको सीखने चाहिए। ऐसा कोई भी काम जिस पर आप किसी और पर मोहताज रहते हैं तो उसे सीखिए ताकि अब हम आत्मनिर्भर बन सके। बिजनेस में प्राप्त धन आपकी उम्मीद के अनुसार नहीं होगा। खर्चे और कर्जे बढ़ रहे हैं, आपके कमिटमेंट डिस्टर्ब हो सकते हैं। पार्टनरशिप के बिजनेस में ट्रांसपेरेंसी जरूर रखिएगा। फालतू की गॉसिपिंग में या ऐसी टाइम वेस्ट करने वाले काम आप नहीं करें। वर्क प्लेस पर अपनी क्षमताओं को पहचानें, क्योंकि आपके अंदर ताकत की कमी नहीं है, बस इच्छा शक्ति की थोड़ी कमी है।
सामाजिक संबंधों को और मजबूत करने की आवश्यकता है। चैरिटी या किसी की मदद करने मौका मिले तो जरूर करेगा, आपका चरित्र श्रेष्ठ होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने विचारों को सुलझाने के लिए आज ग्रुप डिस्कशन करिए दोस्तों के साथ। मनभेद और मतभेद भी दूर होंगे। योग मन को शांत करने का सबसे अच्छा टूल है, इसलिए योग करके दिन की शुरुआत करें। कर्क राशि, अपने नैतिक मूल्य कर्तव्य को पूरा करने के लिए आज आप कुछ अच्छा काम करेंगे। पहल करिए, अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटीज को खुद निभाइए। सुनफा वाशी और शिव योग के बनने से ऑनलाइन बिजनेस करने वाले लोगों के लिए, freelancer, service provider, IT professional लोगों के लिए आज बड़ा अच्छा दिन है। किसी नए व्यक्ति से मुलाकात, नई कंपनी से टाइप हो सकता है। दिन आपके लिए मुनाफे वाला है। जब तक मुनाफा न मिले साइलेंट मोड में रहे, किसी को न बताएं। व्यवसाय यात्रा आपके लिए फायदेमंद रहेगी। वर्क प्लेस पर आपको शानदार काम करने का प्रयास करने वाले हैं, जिससे आपका मन अच्छा लगेगा। घरेलू समस्याओं के कारण चुनौतियों का सामना पूरी निडरता से करिए। अपने दैनिक दिनचर्या में आपको एक बड़ा बदलाव भी आज करने वाला है। आत्मसम्मान और विश्वास को बढ़ाने के लिए आज अपने नियम कायदे कानून खुद बनाएं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, अपना करियर संवारना है तो आज से आपको ये प्रण लेना है कि आप वही करिए जो आपका दिल चाहता है। बस टाइम वेस्ट करने का काम न करें। अब आपका समय बहुत कम बचा है। मेरे प्रिय साथियों, आइए बात करते हैं सिंह राशि की। वर्कोहॉलिज्म, काम करने का नशा आपके भीतर रहेगा। कुछ अलग प्रकार से कर गुजरने की तमन्ना आपके भीतर आएगी। बिजनेस में आप अपने खर्चों पर काबू पाइए। इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं सोच समझ के करिए। इस वीकेंड को एंजॉय करने के लिए आज जेब ढीली होने वाली है। परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जाने वाले हैं, तैयार हो जाएं। भविष्य में आपके लिए वरदान साबित होगा ये। वर्क प्लेस पर आप अपनी कड़ी मेहनत से मिली पहचान से संतुष्ट होंगे। किसी प्रकार के सरकारी नोटिस से आप घबराइए मत, जवाब दीजिए। परिवार में आपके प्रेम पूर्वक व्यवहार से लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर खुश होंगे। आज खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। मेरे प्रिय साथियों, भविष्य में अगर कोई योजना बनानी है, कोई शुभ और मांगलिक कार्य है, ट्रैवल है, कोई खर्चा है, उसके लिए आज बैठकर बात करें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज इतना शानदार काम करेंगे जिससे भविष्य खुद ब खुद बन जाएगा। कन्या राशि, स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिक विकास आज आपका तय है। बुध आदित्य, लक्ष्मी नारायण और वाशी योग के बनने से हैंडीक्राफ्ट और ऐसे लोग जो ज्वेलरी का बिजनेस करते हैं, food and beverages, hotel, restaurant, tours and travel का काम करते हैं, किसी भी प्रकार के IT profession जुड़े हुए लोगों को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर अपने काम की छवि सुधारने का मौका मिलेगा, मुनाफा बढ़ाने का मौका मिलेगा। बिजनेस ग्रोथ होने से धन लाभ तो मिलेगा, खर्चे और कर्जे चुका पाएंगे और बेहतर इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। वर्क प्लेस पर आप अपने कपड़ों, व्यवहार और बातचीत से, उत्साह से लोगों का दिल जीत लेंगे। विरोधी भी आपकी इस कार्यशैली के कायल हो जाएंगे। घर में एकता और भाईचारा देखने को मिलेगा।
आत्मनिरीक्षण यानी सेल्फ एनालिसिस ज़रूर करिए। अकेला समय इसके लिए बहुत अच्छा है। आप ऊर्जा से भरे रहेंगे, जिसके चलते आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अकेले, उदास, मायूस मत होइए। अपने सलाहकार से, अपने टीचर, कोच, मेंटोर से बात करिए। कोई ऐसा इंसान होगा जिससे आप दिल की बात शेयर कर सके, आप ज़रूर करिएगा। सेहत में पॉजिटिव बदलाव हो रहे हैं। बात करते हैं छह राशि बाद मैथोलॉजी स्पेशल में। आखिर क्यों लगाई जाती है घर के मेन गेट पर घोड़े की नाल? कहते हैं कि इसे घर के बाहर लगाने से नकारात्मक शक्तियों का खात्मा होता है। सिर्फ़ हिंदुस्तान ही नहीं, विश्व के और भी बहुत सारे धर्म के लोग, चाइना में भी बहुत सारे लोग हॉर्स शू लगाते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि घर का मुख्य दरवाज़ा उत्तर उत्तर पश्चिम या पश्चिम में हो तो उसके ऊपर बाहर की तरफ़ घोड़े की नाल लगा देनी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काले घोड़े के पैरों पर शनि का विशेष प्रभाव होता है। ऐसा कहा जाता है कि काले घोड़े की नाल को अगर काले कपड़े में लपेटकर अनाज में रख दिया जाए तो कभी भी अनाज की कमी नहीं होती है। यदि किसी को दौड़ते हुए घोड़े के पैर के छिटक निकल रही जो नाल मिल जाए, यानी अचानक से निकल जाए तो घर लाकर रखने से शनि का दुष्प्रभाव कम होता है, दुर्भाग्य दूर होता है। इसलिए घर के बाहर आपको यू आकार में लगा देनी चाहिए घोड़े की नाल, वो भी शनिवार को। बात करते हैं तुला राशि की। दादा, दादी, ताऊजी, चाचा जी, ददियाल से संबंध और संपर्क बढ़ाइए। जो लोग iron, building material, construction, properties, chemical का बिज़नेस कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग का कोई काम कर रहे हैं, उन लोगों को कच्चे माल और जो बने हुए माल को बेचने के लिए, खरीदने के लिए कुछ दिक्कतों का सामना आज करना पड़ेगा। ध्यान रखिए, इस समय किसी समस्या के कारण आपको तनाव भी रह सकता है। धीरज, धैर्य और संयम, इसका ज़रूर आपको उदाहरण पेश करना चाहिए। वर्क प्लेस पर दिन अच्छा है। विरोधियों के बिछाए जाल में आप फंसने वाले, इससे बचिए, सतर्क रहिए और आप अपना काम करते रहें। परिवार के साथ आंशिक संबंधों को और मज़बूत करने की ज़रूरत है। यही सही भी है। जीवन केवल आपके बारे में नहीं, बल्कि आपके और आपके साथ देने वाले लोगों के बारे में भी है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ किसी प्रकार का विवाद न करें। इस दिन पति पत्नी को आपस में विवाद सुलझाना चाहिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने भाग्य को बदलने के लिए अपना दृष्टिकोण बदलिए, पॉजिटिव एटीट्यूड रखिए। इसके लिए योग, प्राणायाम, हँसी खुशी से दिन की शुरुआत करिए। वृश्चिक राशि की बात करते हैं। शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर वरना लव पार्टनर वो भी नहीं है तो दोस्तों के साथ मन भेद और मतभेद को बुलाइए। Love partner, life partner, business partner के साथ अपनी जिम्मेदारियों को खुद पहचान कर उसे पूरा करने की कोशिश करिए। आर्थिक स्थिति को और बेहतर करने के प्रयास आपके काम आएँगे। वर्क प्लेस पर आप किसी भी विवाद में हस्तक्षेप करने से बचिए, शांत रहें और ध्यान करें ताकि सभी परिस्थितियों में खुद को संतुलित बनाए रखा जा सके। पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी के साथ तनाव वजह बन सकता है, इसलिए तनाव को टाटा बाय बाय करिए। घर परिवार वालों के साथ आपको समय बिताने का अवसर मिलेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, अगर दूसरों से अलग दिखना हो तो अलग बनना है तो आप इसके लिए आज अलग सोचिए और अलग कुछ करिए। प्रिय साथियों, आज आपको किसी की मदद करने का मौका मिलेगा और माँ बाबूजी के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना चाहिए।
कष्ट इतना कष्टकारी नहीं होता है जितनी उसकी चिंता कष्टकारी होती है यह ध्यान रखिएगा। धनु राशि, खर्च और कर्ज में कमी लाने के लिए, आमदनी बढ़ाने के लिए आज विचार करना चाहिए, बोल्ड डिसीज़न लेने चाहिए। रेडीमेड गारमेंट्स, जो लोग लघु और कुटीर उद्योग चलाते हैं, टिफ़िन सर्विस चलाते हैं, food and beverages, hotel, restaurant का काम करते हैं, फ्रीलांसर है, सर्विस प्रोवाइडर है, आईटी प्रोफेशनल है, उन लोगों के लिए अच्छा टाइम है। थोड़ा इन्वेस्टमेंट भी आज अच्छा होगा। धैर्यपूर्वक समस्याओं का सामना करते हुए जाओगे तो समस्याओं पर पार पा जाओगे। वर्क प्लेस पर काम करते समय अपने सीनियर के साथ किसी तरह का मिसकम्युनिकेशन न रखें या फिर किसी भी तरह की गलतफहमी न रखें। आप अकेले ही कुछ भी करने में सक्षम बन जाओगे। सुनफा योग और शिव योग के बनने से सोशल मीडिया पर या किसी और जगह पर आप स्पेशल कुछ काम कर पाएँगे। अपने दिल का हाल बयां करने के लिए अपने साथी को आप ज़रूर आज एक सरप्राइज़ पार्टी दे सकते हैं। जीवन में नए चरण की शुरुआत आज हो सकती है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ वीकेंड को एंजॉय करने के लिए आज आपको मौका मिलेगा। परिवार की किसी एक कमी को पूरा करने के लिए आज आपके ऊपर ज़िम्मेदारी होगी। एक बेटर स्पोर्ट्स पर्सन को अपनी फिटनेस पर ध्यान ज़्यादा देना चाहिए वही काम आज आपको करना है। वैसे सेहत के मामले में आज आप लकी हैं। आइए बात करते हैं मकर राशि की। आज आपको एक अच्छा स्टूडेंट बन के अपने जीवन में निखार लाना है, कुछ नया सीखना और करना है। बिज़नेस में लिया गया डिसीज़न या कोई भी खर्चा इन्वेस्टमेंट है, वो आज आपके हाथों से शुभ तरीके से होने वाला है। लोन अप्रूव हो सकता है, टेंडर खुल सकते हैं, ऑर्डर मिल सकते हैं। इसके लिए सुबह सुबह तैयार हो जाए। सुबह सवा आठ से सवा दस या दोपहर को सवा एक से सवा दो के बीच में ये डील कर लीजिए। वर्क प्लेस पर दूसरों के सहयोग से आपके काम में पूर्णता आएगी। साथ ही आप अपने भीतर छुपी हुई कला को भी प्रदर्शित करने का प्रयास करेंगे। सीनियर को या बॉस को ऐसा इंप्रेस कर देंगे कि लोग अब आपकी पीठ पीछे भी तारीफ़ करेंगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ेगी। वाशी योग और साथ में शिव योग के बनने से पुश्तैनी विवाद सुलझने से परिवार में शांति रहेगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने स्पष्ट विचारों से अपने कोच, टीचर, मेंटोर को इंप्रेस कर देंगे। सेहत पहले से बेटर है, इसलिए एडवांस और एक्स्ट्रा काम करिए। कुंभ राशि, परिवार की सुख सुविधाओं में कहीं कोई कमी तो नहीं आ रही है, कहीं कोई आपको टेकन फॉर ग्रांटेड तो नहीं ले रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं मिसयूज हो रहा है चीजों का, ध्यान दीजिए। जो भी लोग डीलरशिप चला रहे हैं, कंस्ट्रक्शन, आयरन ओर का बिज़नेस कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, उन लोगों को आज अच्छे लाभ मिल सकते हैं। बस लीगल अवेयरनेस ज़रूर ध्यान दीजिएगा। लेबर से उचित सुर, ताल और लय बिठाएगा। उन बातों को ज़रूर सुनना चाहिए जो आपके काम की है, जो नहीं है दूसरे कान से निकाल देना चाहिए। वर्क प्लेस पर आप अपना शत प्रतिशत यानी हंड्रेड परसेंट एफर्ट दीजिए, दिन आपका है। इमोशनल आपके साथ कोई अत्याचार कर सकता है, इसलिए इमोशंस को टाटा बाय बाय। शारीरिक तंदुरुस्ती के लिए योग और अच्छी नींद ज़रूरी है। परिवार के सदस्यों के साथ, लव पार्ट और लाइफ पार्टनर के साथ बेवजह उलझेंगे, जिससे आपकी वीकेंड की प्लानिंग धराशायी हो सकती है। ध्यान रखिए, ध्यान रखिएगा। सेहत गड़बड़ होने से स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स चाहकर भी कुछ खास नहीं कर पाएँगे। संतान की तबीयत खराब होने से आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ वो टाइम या क्वालिटी टाइम स्पेंड नहीं कर पाएँगे जो करना चाहते हैं। इसलिए परिवार की एकता और सेहत पर ध्यान ज़्यादा दीजिए। बात करते हैं मीन राशि की।
साहस, करेज और एंथुसियाज्म में डेवलपमेंट होगा। बुध आदित्य योग, लक्ष्मी नारायण योग और वाशी योग के बनने से कंस्ट्रक्शन बिज़नेस, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए लोगों के लिए अब प्रयास करने से अटके लटके भटके काम क्लियर हो सकते हैं। सरकारी महकमे से जुड़ने वाले लोगों से या सरकारी महकमे में आपकी कोई फ़ाइल अटकी हो तो उसमें आगे बढ़ने के आसार हैं। कारोबार में वृद्धि होगी, इन्वेस्टमेंट शुभ होगा, आय में नई वृद्धि होगी, नौकरी में काम की प्रशंसा होगी, जल्दीबाजी न करें, कॉम्पिटिटर्स हावी हो सकते हैं, इसलिए ध्यान दीजिए। पराक्रम में वृद्धि हो सकती है, सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा, समाज, परिवार, गली मोहल्ले के लिए सोशल मीडिया पर आप छाए रहेंगे, मान सम्मान भी बढ़ेगा, इसलिए कुछ ऐसा करिए जो लोगों के काम आ सके। इस समय शाम को आपकी जेब ढीली होने वाली कोई शॉपिंग हो सकती है। आज कुछ घरेलू चीजों को बेचना शुभ नहीं है, खरीदना ज्यादा शुभ है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए खूबसूरत दिन है, इसलिए आज जी जान लगा दीजिए, टाइम वेस्ट मत करिएगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं आज के एस्ट्रो ज्ञान में धेनु योग की। अगर आपकी कुंडली में लग्न स्थान, लग्न जो कुंडली है उसमें जो सेकंड हाउस है वो धन का घर होता है, उसमें शुभ ग्रह हो, शुभ ग्रह देखते हो, और या फिर दूसरे घर के लॉर्ड यानी सेकंड हाउस के लॉर्ड उदित होकर यानी अस्त नहीं होने चाहिए, उच्च राशि में विराजमान हो, स्वराशि में विराजमान हो, और उसके बाद वो वहाँ से निकलकर धन भाव में बैठ जाए, केंद्र के चारों भाव में कहीं बैठ जाए या फर्स्ट, फिफ्थ और नाइन्थ हाउस में विराजमान हो जाए तो धेनु योग बनता है। ऐसे व्यक्ति की संपदा कुबेर से कम नहीं होती है। रत्नों, वस्त्र आभूषण के भंडार होते हैं। परमार्थ और सेवा काम में धन का सदुपयोग करते हैं। धेनु योग में जन्मे व्यक्ति को विद्या, कुटुंब, यश, मान सभी कुछ सहजता से प्राप्त होता है। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप उसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।